प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट ठीक रहेगी, साल के अंत में अविवाहितों का विवाह निश्चित रूप से हो सकता है क्या करेंगे, पूरे साल भर हनुमान जी की अगर आप उपास ना करें, जादा कुछ ना करें हनुमान चालिसा का ही, पूरे साल भर सुबा शाम पाठ करें, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि शाम के समय करजा देना भी नहीं चाहिए और करजा लेना भी नहीं चाहिए, क्यों कहते हैं ऐसा? देखिए शाम का समय लक्षमी पूजा का समय है और लक्षमी के आगमन का समय है सुरियास्त के आसपास जादा तर घरों में दीपक जला करके पूजा की जाती है क्योंकि वो समय लक्षमी का समय है लक्षमी माता के आगमन का समय है इस समय कर्ज का लेंदेन बिलकुल नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो लंबे समय तक आपको कर्ज की समस्या परिशान कर सकते इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब अल्टर तब अगर आपके पास धन आता हो लेकिन बिलकुल बचता नहीं हो बचत नहीं हो पाती हो तो क्या करेंगे एक पीले कपड़े में चार गांट हल्दी की बांध लीजिये इसको ब्रिहस्पतिवार को अपने धन रखने के स्थान पर रख दीजिये और हल्दी को हर 6 महीने में बदलते रहे पुरानी हल्दी को जल में प्रवाहित कर दीजिए और नई हल्दी पुना बांध करके रख दीजिये अगर आप ऐसा करते हैं तो धन तो आएगा ही धन की बचचत कर पाना भी आपके लिए आसान होगा अगर आपके करियर में उतार चड़ाव रहता हो कभी चीजें बहुत बहतर होती हूँ कभी चीजें बिलकुल खराब हो जाती हूँ तो एक लोटे जल में जरासा गुड या जरासा शक्कर मिला करके ये शिव जी को मीठा जल अरपित करिये नित्य प्रातह एक लोटे जल में जरासा शक्कर या जरासा गुड मिला करके शिव लिंग पर अरपित करके प्राथना करेंगे तो करियर के उतार चड़ाव से बचे रहेंगे